Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो ध्यान दीजिएगा, a cylindrical made a cylindrical tube open at both ends is made of metal. तो एक cylindrical tube है और ये मेटल से बना हुआ है और बोथ एंड्स पे ओपन है। तो ये ट्यूब है तो इसका मतलब कि जो येलो कलर का दिया हुआ है यही ओपन होगा, ठीक है, इसमें मतलब मटेरियल नहीं होगा कुछ भी। तो ये जो पूरा एरिया है यहाँ पर जो मैं ये मूव कर रहा हूँ ये पूरा कंप्लीट जो है मेटल का बना हुआ है, ठीक है। अब बोल रहा है कि the internal diameter of the tube, internal diameter is ten point four centimetre. तो इंटरनल डायमीटर हम यहाँ पर कर लेते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक जो है ये जो है कितना है टेन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ये आपका है टेन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ये आपका internal diameter and its length is twenty five centimetre. तो लेंथ इसका दे दिया है यहाँ से यहाँ तक, ये आपका लेंथ है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ओके, देखिए जो जो दिया हुआ है उसको यहाँ पर डिपिक्ट कर लीजिए। The thickness of the metal is eight M M everywhere, हर जगह जो है दो एट एम एम का थिकनेस है। मतलब, मतलब यहाँ पर क्या है कि ये जो थिकनेस है, ये जो लंबाई, ये जो मोटाई है, ये दिया हुआ है कितना एट एम एम। तो एट एम एम मतलब क्या है, सेंटीमीटर में क्या हो जाएगा, खैर हम इसको बाद में करेंगे सेंटीमीटर में जो भी, लेकिन ये एट एम एम है। तो यहाँ भी मतलब ये भी जो है एट एम एम होगा, तो एवरीवेयर जो है एट एम एम है। इसकी जो लंबाई है वो कितना है eight M M. Okay great, तो हमने सब कुछ यहाँ पर कर लिया। अब क्या पूछ रहा है, calculate the volume of the metal. अब मेटल का कितना वॉल्यूम इसमें यूज हुआ है इस cylindrical tube को बनाने में, उसका पूछ रहा है। तो यहाँ पर जो वॉल्यूम ऑफ द मेटल होगा वो volume of the cylindrical tube होगा, है कि नहीं। तो हम यहाँ पर पहले निकाल लेंगे inner radius and outer radius, ठीक है। तो here inner radius is equal to, देखिए टेन पॉइंट फाइव जो है इनर डायमीटर है, तो इनर डायमीटर का आधा कर देंगे, इनर डायमीटर का जब हाफ कर देंगे तो हमारा मिलेगा इनर रेडियस टेन पॉइंट फोर में टू से डिवाइड कर दीजिए, टू वन टू, यहाँ होगा टू फाइव जा टेन और पॉइंट टू टू जा फोर, फाइव पॉइंट टू हो जाएगा। ओके ग्रेट, तो फाइव पॉइंट टू सेंटीमीटर ये हो जाएगा क्या इनर रेडियस। आउटर रेडियस निकाल लीजिए, तो यहीं पर निकालेंगे आउटर रेडियस, तो आउटर रेडियस हो जाएगा इनर रेडियस में, इनर रेडियस में जब हम थिकनेस ऐड कर देंगे, इस जो थिकनेस है मतलब देखिए यहाँ से लेकर के, यहाँ से लेकर के यहाँ तक क्या है, ये पूरा जो है यहाँ तक इनर रेडियस है स्मॉल are, और कैपिटल आर जो है, कैपिटल आर निकालने के लिए जब हम ये थिकनेस जो दिया हुआ है एट एम एम, यदि हम ऐड कर देंगे थिकनेस तो निकल जाएगा आउटर रेडियस थिकनेस। यहाँ पर देखिए ये जो इनर रेडियस निकाले हैं हम, इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे इस तरीके से small R is equal to, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा capital R outer radius is equal to inner radius plus thickness. मतलब इनर रेडियस का कितना लेंथ है 5.2 प्लस 8 एम एम यहाँ पर थिकनेस दिया हुआ है, तो 8 एम एम को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो 0.8 सेंटीमीटर आएगा, 0.8 सेंटीमीटर है कि नहीं। तो ये जैसे कि 8 एम एम को बदलने के लिए क्या करते हैं, 10 से डिवाइड कर देते हैं, सेंटीमीटर में चेंज करना होगा तो। ओके, तो यहाँ पर आ गया zero point, zero point eight centimetre. अच्छा सॉरी सॉरी यहाँ पर हाँ तो आपने उल्टा कर दिया। ओके, तो यहाँ पर जो है डिवाइड करने के लिए, यहाँ पर सॉरी एट एम एम है ना, तो एट एम एम से यदि सेंटीमीटर करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, टेन से डिवाइड कर, अरे यार देखिए कभी कभी क्या होता है ना कि आपको कन्फ्यूजन हो जाती है, ठीक है, तो सॉरी फॉर this. और यहाँ पर जो कन्फ्यूजन मेरी ये हुई है कि हम जब यहाँ पर रेडियस ऐड करेंगे, चलिए ठीक है हम फाइनल करते हैं, यहाँ पर एट एम एम की जगह पे हम क्या करेंगे, सेंटीमीटर में चेंज करना पड़ेगा इसको, और इसको हम लिखेंगे एट एम एम, मतलब कि एट अपान टेन ये कर देंगे तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके ग्रेट, मतलब कि ये आ जाएगा आपका 5.2 प्लस ये 0.8 सेंटीमीटर, होल क्या हो जाएगा, ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा 6 सेंटीमीटर, तो आउटर रेडियस निकल गया। अब हम निकाल लेंगे volume, so hence volume of the metal is equal to volume of hollow cylinder, hollow cylinder is equal to क्या होता है, pi capital R square minus small R square into H. अब पाई की वैल्यू तो पता ही है, twenty two by seven use करेंगे। कैपिटल आर स्क्वायर मतलब कि फाइव, ये जो six, six square minus small R square means five point two का स्क्वायर, फाइव पॉइंट टू का स्क्वायर और इंटू एच, हाइट कितना है 25 सेंटीमीटर, अब यहाँ सॉल्व करना है तो twenty two by seven into, देखिए यहाँ पर सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, आप यूज कर लीजिए ये वाला R square minus small R square होता है आर माइनस आर और capital R plus small R, मतलब A plus B A minus B. तो यहाँ पर हो जाएगा six minus five point two और एक बार ऐड कर लेंगे तो six plus five point two into twenty five, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा twenty two by seven multiplied by six में से यदि माइनस करेंगे फाइव पॉइंट टू तो मिलेगा आपको जीरो पॉइंट एट इंटू, यहाँ पर यदि ऐड करेंगे तो सिक्स फाइव इलेवन हो जाएगा, इलेवन पॉइंट टू हो जाएगा इंटू ट्वेंटी फाइव। अब ये सेवन से कैंसिल आउट हो सकता है तो सेवन वन जा सेवन और ये घटा लीजिए तो सेवन वन जा सेवन ये भी होगा और चार बचेगा फोर्टी टू हो जाएगा और सचक बयालीस माने पॉइंट सिक्स हो जाएगा, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू होता है तो वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा, राइट। तो अब यहाँ पर अब मल्टीप्लाई करना है बस, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ट्वेंटी फाइव, देखिए ट्वेंटी फाइव से यदि एट टाइम्स ले जाएंगे तो टू हंड्रेड होता है, टू हंड्रेड में तो ट्वेंटी आ जाएगा, तो मतलब ये आ जाएगा twenty two into twenty into, देखिए इतना और इतना मल्टीप्लाई करने पर क्या आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा और वन पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट सिक्स यहाँ रख देंगे। अब ये पूरा मल्टीप्लाई करते हैं क्या मिला, देखिए सिक्सटीन टू का थर्टी टू होता है, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू और डेसिमल हट जाएगा थर्टी टू बच बचेगा, मतलब कि ट्वेंटी टू में यदि हम थर्टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आंसर आएगा फाइनल। तो यहाँ पर कर लेते हैं ट्वेंटी टू में थर्टी टू से, ठीक है टू टू जा फोर और थ्री टू जा सिक्स, टू टू जा फोर, टेन का zero one carry over, three to जा सिक्स और one seven, seven zero four, ये हो जाएगा seven zero four centimetre cube. This is the required volume of the metal. Okay, thank you so much for watching. Bye.